जश्न मनाता रहा योगी राज। योगी की सरकार जश्न मना रही थी, सफलता की अपनी तावीर लिख रही थी विज्ञापनों के जरिए, झूठे विज्ञापनों के जरिए। एक नेता, जी हां, तीन अक्टूबर उन्नीस सौ सतहत्तर इसी दिन गिरफ्तारी हुई थी इंदिरा गांधी की, जब विपक्ष की सरकार बनी थी और तीन अक्टूबर को priyanka gandhi की गिरफ्तारी हुई। priyanka gandhi जिनको बीती रात गिरफ्तार किया गया था, जिनके बारे में मैंने सुबह भी खबर डाली थी, आज Priyanka Gandhi Social media पर छाई हुई थी, खबरों में के साथ खड़े हैं। लगता है यूपी की तकदीर बदलने वाली है, इस सियासत की तकदीर बदलने वाली है। दो छब्बीस जनवरी पे कौन थे? भारतीय जनता पार्टी के सपोर्टर थे, जिनको भारतीय जनता पार्टी ने जमानत दे दी। और यहां पर कौन था गोली मारने वाला? बात यह खुल करके आई कि मंत्री जी के लड़के ने गोली चलाई, और जिसमें वो मिश्रा जी कह रहे हैं मुझे जानते हैं, या तो मैं किसी भिड़ता नहीं, और जब चुनौती ले लेता हूं तो lakhim pur तो क्या, मैं बलिया तक में किसी को रहने नहीं देता। मिश्रा दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज कुमार शर्मा एक बार फिर आपके बीच में। जी हां दोस्तों, बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की उस राजनीति की जिस राजनीति ने इंसानियत का सर जो है शर्म से झुका दिया है। भाई उसके लिए जो है सारे मार्क्स जो है उन विपक्षी पार्टियों को भी दिए जाने चाहिए। जो विपक्षी पार्टियां नीलामी में साथ में शामिल हो जाती हैं, उन लोगों के, उन सरकार के टट्टू बनकर के जो बोलने लगते हैं कि मुआवजा एक करोड़ रुपए दो या दो करोड़ रुपए दो, एक तरह से एजेंट का काम करते हैं। जब भी किसी किसान की या शहीद की मौत होती है तो इस तरह की बातें विपक्षी पार्टियों के द्वारा उठाई जाती हैं, तो मुझे लगता है कि शायद इनकी मौत की कीमत इतनी है। लेकिन क्या कोई व्यक्ति लौट के आता है? क्या उसकी प्रेजेंस उसके परिवार के लिए ज़रूरी नहीं होती कि मौत की कीमत दे दी और बस मामला रफा दफा हो गया? सुनने में यह आया है कि उत्तर प्रदेश में भैया समझौता हो गया किसानों के साथ, और किसानों के साथ समझौते में rakesh tikat भी थे शामिल और डीजी वगैरह सब शामिल थे। उसमें 45 लाख रुपए परिवार को, को दिए जाएंगे, मतलब टोटल 45 लाख दिए जाएंगे या 45 लाख टोटल परिवारों को दिए जाएंगे, इस पर थोड़ा सा सस्पेंस बना हुआ था। वैसे कहा ही जा रहा था दस दस लाख रुपए हर परिवार को दिए जाएंगे, 45 लाख का गणित समझ में नहीं आया। अब पता नहीं सरकार जाने, rakesh tikat जाने, किसान यूनियन के नेता rakesh tikat को जाने दिया गया और किसी को भी वहां पर एंट्री करने की कोई भी मनाही थी।
यहां आज दर्द बिखरा हुआ नजर आया। priyanka gandhi जिनको बीती रात गिरफ्तार किया गया था, जिनके बारे में मैंने सुबह भी खबर डाली थी, आज Priyanka Gandhi Social media पर छाई हुई थी, खबरों में छाई हुई थी, डिबेट्स में छाई हुई थी। आज पूरी तरह से उत्तर प्रदेश में लग रहा था कि कांग्रेस जिंदा हो गई है और कांग्रेस की एक नेता, जी हां, 3 अक्टूबर 1977 इसी दिन गिरफ्तारी हुई थी इंदिरा गांधी की, जब विपक्ष की सरकार बनी थी और 3 अक्टूबर को priyanka gandhi की गिरफ्तारी हुई। इतिहास अपने आप को दोहराता है। 2021 3 अक्टूबर, ये तारीखें शायद अपने आप में इतिहास बन जाएं, priyanka gandhi का तेवर अपने आप में एक इतिहास बन जाए, लेकिन यहां मीडिया ने भी अपने गिरने में कसर नहीं छोड़ी। मीडिया तो इतना गिर गया कि अंजना को लगता ही नहीं है कि उसकी क्या बेइज्जती है, क्या होगा, उम्र इतनी हो गई उसकी, और पत्रकारों की कि इनके बच्चे इनसे कभी सवाल करेंगे भविष्य के बारे में। कोई भी सत्ता टिकाऊ नहीं होती, लेकिन पत्रकारों को जॉब के अलावा भी कुछ ध्यान देना चाहिए। कुछ नैतिक मूल्य, मानवीय मूल्य भी कुछ होते हैं जिनके बारे में ध्यान रखना जरूरी होता है। anjana om kashyap आज तक डिबेट में अपने halla bol प्रोग्राम में supriya shrinate से कहती सुनाई दी कि पॉलिटिकल टूरिज्म हो रहा था, जिसका जवाब supriya shrinate ने बहुत ढंग से दिया, इतने ढंग से दिया कि मुंह बंद कर दिया। भाई video नहीं डाल सकता क्योंकि कॉपीराइट क्लेम बहुत आने लगे हैं मेरे video पर। आपने वो बहस देख ली होगी, मैं जानता हूं मेरे सब्सक्राइबर स्मार्ट हैं, बस उस पर टिप्पणी करूं तो आपका वो दृश्य डाल करके समय बर्बाद नहीं करना चाहता। वहां supriya shrinate ने बहुत कर्रे वाले जवाब दिए और पूरी तरह से anjana om kashyap की उतार दी और साथ में सरकार के बैठे हुए वहां पर एक प्रवक्ता शलभ मणि त्रिपाठी की भी उतार दी। शलभ मणि त्रिपाठी बार बार कांग्रेस को दोषी ठहरा रहे थे कि कांग्रेस जिम्मेवार है, लेकिन क्या कांग्रेस वाकई जिम्मेवार है? क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता जिम्मेवार नहीं? शलभ मणि त्रिपाठी का यह आरोप था कि किसान आंदोलन के पीछे 26 जनवरी को देखिए क्या हुआ था और आज क्या हुआ। करने वाले कौन थे? वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे। 26 जनवरी पे कौन थे? भारतीय जनता पार्टी के सपोर्टर थे, जिनको भारतीय जनता पार्टी ने जमानत दे दी। और यहां पर कौन था गोली मारने वाला? बात यह खुल करके आई कि मंत्री जी के लड़के ने गोली चलाई और गोली से 3 लोगों को मार डाला। किसानों के शव गुरुद्वारे में रखे हुए हैं, पोस्टमार्टम करने नहीं दे रहे उन्हें, सरकार पर कोई भी यकीन नहीं है। मुझे लगता है कहीं टिकैत के साथ अभद्रता ना हो जाए, जिस तरह का वो समझौता करके आए हैं, जिस तरह से वो नीलामी करके आई हैं लाशों की और शहीदों की। शहीदों का कोई मोल नहीं होता, कोई तोल नहीं होता, और जो करता है उसकी नीयत में झोल होता है।
चाहे rakesh tikat हो, चाहे सरकार हो, चाहे वो विपक्ष के नेता हो, लेकिन कांग्रेस एक ऐसी पार्टी रही जिसकी एक मांग अपने आप में अडिग रही। Social media पर priyanka gandhi झाड़ू मार करके लगता था जैसे सत्ता को साफ कर देना चाहती हैं, लेकिन उनकी तरफ से इस तरह की कोई अनुचित मांग नहीं आई कि इनको इतना मुआवजा देना चाहिए। वो जानती हैं, एक संवेदनशील नेता हैं कि घर का मुखिया मर जाए तो उसकी मौत का हर्जाना पैसे नहीं होते। मौत के बदले मौत, खून का बदला खून, ये कानून है हिंदुस्तान के उस जंगल राज का जो खुद मोदी ने तय किया है, yogi ने तय किया है। और उस पर बेशर्मी ये कि इनके नेता जो केंद्रीय मंत्री होते हैं बोलते हैं मुझे जानते हैं सब। वो भी video आपने देखा होगा जिसमें वो मिश्रा जी कह रहे हैं मुझे जानते हैं, या तो मैं किसी भिड़ता नहीं और जब चुनौती ले लेता हूं तो lakhim pur तो क्या, मैं बलिया तक में किसी को रहने नहीं देता। मिश्रा जी छोड़िए इन बातों को, फटके हाथ में आ जाएगी अगर हम आ गए तो। हैं, अब छोड़िए इन बातों को। आ, बहुत से ऐसे मंत्री और ऐसे संतरी देखे हैं हमने जो इस तरह की घमंड की बात करते रहे हैं, कांग्रेस में भी करते थे। वो जी ट्वेंटी थ्री के नेता, आज उनमें से कोई नेता वहां नजर नहीं आ रहा था। एक सत्तर साल का हरीश रावत वहां भिड़ता हुआ नजर आ रहा था तुम्हारी सरकार से। और फिर एक विवादास्पद बयान आता है खट्टर का। खट्टर जो है ट्रैक्टर है जो ना तो चलने लायक है, जिसका इंजन खराब हो चुका है, जिसके सारे बाल फूक फूक चुके हैं, दिमाग भी फूक चुका है। ऐसे संवेदनशील मुद्दे पर मोदी की मट्टी पलीत कराने में लगे हुए हैं, या फिर मोदी का उनको जो है पूरा शय है, आश, मतलब आशीर्वाद है, अमित शाह का आशीर्वाद है, जब इस तरह के बयान केंद्रीय मंत्री भी देता है और एक मुख्यमंत्री भी देता है, गुंडों की भाषा बोलता है। वो बोलते हैं लठ तैयार कर लो, हर जगह लठ तैयार करो और सीधे कर दो किसानों को। क्या इस तरह का बयान कोई मुख्यमंत्री संवैधानिक पद पर बैठा हुआ दे सकता है? क्या मुख्यमंत्री संवैधानिक पद पर बैठा हुआ दे सकता है इस तरह का बयान? जिस तरह से वो वॉलंटियर तैयार करने की बात कर रहे हैं कि दो महीने जेल में रहा होगे तो उससे भी भुगत लेंगे, इससे भी भुगत लेंगे, उससे भी भुगत लेंगे। लेकिन यहां फर्क पड़ा है, फर्क इतना बड़ा पड़ा है कि सत्ता हिल गई है। उत्तर प्रदेश से लेकर के मोदी सरकार हिल गई है और इतनी बुरी तरह हिली है कि आप उम्मीद नहीं कर सकते। जहां priyanka gandhi झाड़ू मारती हुई एक Social media पर वायरल होती तस्वीर और उनकी बहस के हिस्से पुलिस वालों के साथ वायरल होते हैं, उत्तर प्रदेश में वो कहानी कुछ और कहने लगते हैं, क्योंकि कांग्रेस का IT cell भी थोड़ा सा मजबूत हो गया है। गांव-गांव किस्से होने लगे हैं priyanka gandhi के, गांव-गांव चर्चा चलने लगी है priyanka gandhi के तेवर के। शायद उनकी दादी की याद इस हिंदुस्तान को फिर से आने लगी है। वो दादी जो गरीबों के लिए मरती थी, वो नाना परनाना जो देश के गरीबों के लिए मरता था, जिसने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, बहुत सारी चीजों का राष्ट्रीयकरण किया, और मोदी ने एक फूंक में सब कुछ उड़ा दिया सिगरेट के धुएं की तरह। आज प्रियंका गांधी एक ऐसे बड़े नेता के रूप में उभर के आई जिसका मेरे ख्याल से भारतीय जनता पार्टी के ऊपर कोई भी शायद नेता नहीं है। मोदी जी की तो इसलिए वाट लगी Social media पर इस बात की बहुत चर्चा हुई कि मोदी जी ने एक ट्वीट किसानों की मौत पर नहीं किया, घायल खिलाड़ी के अंगूठे के बारे में ट्वीट कर सकते हैं। ये बड़ा हैरानजनक था। और जहां कांग्रेस कभी पीछे रहती थी, आज प्रियंका गांधी की बातें आ रही थीं। अखिलेश यादव को वहीं बिठा लिया गया था। अखिलेश यादव पहले ही खुद अपनी छिछालेदारी करा चुके थे, मायावती अपनी छिछालेदारी करा चुके थे। राजदीप सरदेसाई ने इंटरव्यू लिया प्रियंका गांधी का फोन पर। प्रियंका गांधी ने बहुत बुरी तरह उनकी झंड कर दी राजदीप सरदेसाई की, और इतनी बुरी तरह झंड की मैं आपको बता नहीं सकता। राजदीप सरदेसाई को मतलब भिगो भिगो के मारा, बुरी तरह से मारा। वो video भी आपने Social media पर चल रहा होगा और देख लिया होगा। तब देखिए प्रियंका गांधी का वो आलम जिसमें वो बोलती हैं तुम्हारे लीगल को घूंस दूंगी जहां से निकला है और तुम्हारे खिलाफ मुकदमे करूंगी। पुलिस वालों की सिट्टी पिट्टी गुम थी, पुलिस वाले कुछ बोलने लायक थे नहीं। दूसरी तरफ जब छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री लखनऊ जाना चाहते हैं तो उनके प्लेन को उतरने की इजाजत नहीं दी जाती। क्या दंगा भड़काने जा रहे थे भूपेश बघेल? प्रियंका गांधी दंगा भड़काने जा रही थी। चरणजीत सिंह चन्नी पंजाब से लेटर लिखते हैं, लेकिन योगी सरकार उनको उतरने नहीं देती। शायद योगी सरकार और मोदी सरकार भूल गई है कि अगर विपक्ष वहां चला जाएगा तो कम से कम सही जानकारी उनको मिल जाएगी। इसके विपरीत एक video आता है हनुमानगढ़ी राजस्थान का, जिसमें किसानों को दौड़ा दौड़ा करके पुलिस पीट रही है धान की मंडियों को लेकर के। यह हमेशा होता है। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और संघी कार्यकर्ता भेष बदल बदल कर किसानों के रूप में पहुंचते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि 26 जनवरी की घटना और ये वाली घटना जहां गोली मारी गई वो किसानों को भड़काने वाली घटना थी कि किसान अपना आपा खो दें, लेकिन किसानों ने अपना आपा नहीं खोया। शायद ये मजबूरी rakesh tikat की भी रही होगी कि उन्होंने प्रशासन की हर बात मान ली। लेकिन यहाँ दोस्तों एनालिसिस करते हैं कि जिस तरह से मीडिया पर चलाया जा रहा है कि साहब पॉलिटिकल पर्यटन, ये एक ऐसा शब्द है जिसके बारे में supriya shrinate ने anjana om kashyap की बहुत बुरी तरह से उतारी।
गोदी मीडिया पूरी तरह से उतर चुका था। एक महत्वपूर्ण घटना हुई कि दैनिक जागरण में एक खबर डाली गई जिसमें किसानों को अराजक तत्व उपद्रवी बताया गया, जिसको लेकर के इतनी तीखी प्रतिक्रिया हुई Social media पर कि अखबारों के सब्सक्राइबर और अखबार बंद कर दिए लोगों ने और उसकी प्रतियां जला दी। दैनिक जागरण नाम के उस पेपर की जिसमें yogi के लाखों करोड़ों रुपए के विज्ञापन छपते हैं। यही आलम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर रहा। मीडिया पर yogi के उत्तर प्रदेश के विज्ञापन छाए रहे। किसानों की मौत पर जश्न मनाता रहा yogi राज। yogi की सरकार जश्न मना रही थी, सफलता की अपनी तावीर लिख रही थी विज्ञापनों के जरिए, झूठे विज्ञापनों के जरिए। लेकिन आज इतना समझ लीजिए, आज ऐसा भी बहुत हुआ, ऐसा भी हुआ कि जो हिला गया सरकार को। वरुण गांधी का एक लेटर, जो उन्हीं की सरकार के सांसद हैं, उन्होंने सरकार की कार्यशैली पर सवाल उठा दिए। खबर यह चली Social media पर कि बीजेपी शब्द हटा दिया है। कुछ लोगों ने दावा किया कि बीजेपी शब्द पहले लगाया ही नहीं था उन्होंने। सही हो सकता है, गलत हो सकता है, लेकिन जिस तरह से केवल एक नेता वरुण गांधी किसानों के साथ खड़े हैं, लगता है यूपी की तकदीर बदलने वाली है, इस सियासत की तकदीर बदलने वाली है। दोस्तों, कैसा लगा ये video? अच्छा लगा हो तो शेयर करना मत भूलिएगा। नमस्कार, जय हिंद।